कल जिस तरह से आडवाणी जी को जब भारत रत्न प्रस्तुत कर रही थी मुर्मू जी, राजा की तरह से मोदी जी बैठे हुए थे। दलितों का, आदिवासियों का अपमान कर रहे हैं। देश का दलित आदिवासी यह अपमान नहीं बर्दाश्त करेगा मोदी जी। बहुत बहुत हो गया, बहुत हो गया आपका, आपका जो भा, भाषण और जादूगिरी, और अब ये, अब सब लोग समझने लगे हैं और इसी के डर को वजह से सब ईडी वगैरह का दुरुपयोग कर रहे हैं कि दलित आदिवासी और पिछड़ा इनसे कट गया है। ओबीसी ओरिजिनल ओबीसी है ही नहीं है वो, इसलिए वो भावना आएगी नहीं। ये नकली ओबीसी है। तो मोदी जी नकली ओबीसी है, असली ओबीसी होते तो शायद इस तरह का व्यवहार न करते, अपमान न करते। हूँ कि जिस तरह से मोदी जी आज सारे इंस्टीट्यूशंस को इन्होंने अपने पाँव के तले दबा दिया है, राजा की तरह ये व्यवहार करते जा रहे हैं। हम दलित आदिवासी पिछड़ों से आगाह करना चाहते हैं कि इस चुनाव में अगर इनको 400 पार जो सीटें हैं वो इसे तो बेईमानी से हो जीतेंगे, वरना डेढ़ सौ पौने दो सौ से ज़्यादा ये जीत ही नहीं सकते। ईवीएम से जीते जो भी है। बिल्कुल की जमानत जब्त करें, नहीं इस देश के अंदर गुलामी आ जाएगी, महिलाएं गुलाम हो जाएंगी, दलित पिछड़े और अल्पसंख्यक सभी को गुलाम बनेगा। कुछ चंद जो पूंजीपति हैं वही देश को चलाएंगे। अभी से माहौल बना देंगे, हमें 400 सीट मिल रही, पौने 400 सीट मिल रही है, तो जब बेईमानी से जीतेंगे, इलेक्शन कमीशन की ऑफ इंडिया की बेईमानी, ईवीएम की बेईमानी और तरह से तमाम बेईमानी के माध्यम से जीतेंगे तो लोग शक न करें। इसके इसीलिए हमें पहले बोलना पड़ रहा है कि ये जान करके माहौल पैदा कर रहे हैं। ये मोदी जी, आरएसएस और बीजेपी को जो अंदरूनी भावना है कभी-कभी एक्सप्रेस हो जाती है। और सत्यपाल जी ने भी, सत्यपाल मलिक जी ने भी इस बात को कहा भी था कि एक बार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी से अपॉइंटमेंट लिया उन्होंने, तो जब रास्ते में थे तो खबर आई कि अपॉइंटमेंट कैंसिल। तो जब से कोविंद जी हुए हैं, कोविंद थे जी थे और माननीय मुर्मू जी, तो इनका अपॉइंटमेंट भी पीएमओ तय करता कि किससे मिलेंगे किससे नहीं मिलेंगे। ये सत्यपाल मलिक जी ने कहा, आप चेक कर सकते।
तो वास्तव में जो 400 का 400 पार का इनका योजना है, जैसा अनंत कुमार हेगड़े जी ने कहा, पहले के मंत्री थे और अब वर्तमान में कर्नाटक के बीजेपी के एमपी हैं, कि 400 पार इसलिए चाहिए कि संविधान बदलना है। कल जिस तरह से आडवाणी जी को जब भारत रत्न प्रस्तुत कर रही थी मुर्मू जी, तो कि राजा की तरह से मोदी जी बैठे हुए थे। एक दृष्टांत नहीं है, तमाम सारे दृष्टांत और भी हैं। जब उद्घाटन हो रहा था नई संसद का, तब भी नहीं इन्होंने बुलाया। और संसद में जब प्रवेश कर रहे थे अपने मित्रों के साथ और सांसदों के साथ, जिसमें कोई ईशा गुप्ता एक्ट्रेस थी और कंगना रनौत और सारे लोग, वो तो साथ में गए, उस अवसर पर भी नहीं बुलाया। राष्ट्रपति महोदया को उस राष्ट्रपति अवसर पर भी लाया कि चलिए आप प्रवेश तो कर लीजिए मेरे साथ। और जब शिलान्यास हो रहा था इस जमीन का या इस भवन का, तब भी, तब कोविंद नाथ जी, कोविंद जी राष्ट्रपति थे, उस समय भी नहीं कोविंद जी को बुलाया गया था। एक नहीं कितने दृष्टांत हैं। एक शादी का समारोह में वो आप चेक कर सकते हैं, वहाँ मोदी जी हैं स्टेज के ऊपर, ब्राइड एंड ब्राइड ग्रूम है, एक तरफ रामनाथ कोविंद जी है, दूसरे तरफ मोदी जी, और कोविंद जी हाथ जोड़कर खड़े हुए, मोदी जी एक्नॉलेज भी नहीं कर रहे हैं। और कुछ पिक्चरें अभी हम रिलीज करते हैं, प्रोजेक्टर के द्वारा दिखा भी देंगे। और यही नहीं, शुरू से जब संविधान बनकर के बना तो 12 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का पुतला और संविधान के प्रति आरएसएस और हिंदू महासभा ने जलाया था। और गोलवलकर ने कहा, गोलवलकर जी ने कहा था कि ये संविधान डॉक्टर अंबेडकर ने तमाम नकल मार के बनाया। तो इतनी घृणा। और 2014 के बाद से जिस तरह से प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं, नौकरियां खत्म कर रहे हैं, आरक्षण खत्म कर रहे हैं, सरकारी कंपनियां बेचा, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बेच रहे हैं, नौकरी के रास्ते बंद कर दिया, शिक्षण संस्थाएं लगभग 1000 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज हो गई हैं, 48 यूनिवर्सिटी सेंट्रल गवर्नमेंट की हैं, जिसमें एक वाइस चांसलर एससी का है। ये स्थिति है। तो कितना नफरत करते हैं।
नाम मात्र का ये राष्ट्रपति के पद पर बैठा देते हैं और जगहों पर बैठा देते हैं। ये जो 400 पार का नारा इन्होंने दिया है, संविधान खत्म करने के दिया। कल की इंडिया गठबंधन की रैली में जननायक राहुल गांधी जी ने भी कहा कि इनका उद्देश्य है संविधान खत्म करना। और संविधान खत्म हुआ, महिलाओं की भागीदारी खत्म हो जाएगी, दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यक सबको जो अभी तक सुविधाएँ मिल रही थी, भागीदारी मिल रही थी, सब खत्म हो जाएगा। मैं चाहता हूँ कि वो विजुअल आप देख भी लें। तो मैं इनकी निंदा करता हूँ कि जिस तरह से मोदी जी आज सारे इंस्टीट्यूशंस को इन्होंने अपने पाँव के तले दबा दिया है, राजा की तरह ये व्यवहार करते जा रहे हैं। और टीएसपी थी, ट्राइबल सब प्लान और शेड्यूल का सब प्लान, उसका पहले एक कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा था प्लानिंग कमीशन में, उसको भी खत्म कर दिया इन्होंने। तो आप विजुअल देखें, हम दलित आदिवासी पिछड़ों से आगाह करना चाहते हैं कि इस चुनाव में अगर इनको 400 पार जो सीटें हैं वो इसे तो बेईमानी से हो जीतेंगे, वरना डेढ़ सौ पौने दो सौ से ज़्यादा ये जीत ही नहीं सकते, ईवीएम से जीते जो भी है। बिल्कुल इनकी जमानत जब्त करें, नहीं इस देश के अंदर गुलामी आ जाएगी, महिलाएँ गुलाम हो जाएँगी, दलित पिछड़े और अल्पसंख्यक सभी को गुलाम बनेगा। कुछ चंद जो पूंजीपति हैं वही देश को चलाएँगे। तो प्लीज विजुअल दिखा दें, आप विजुअल देखेंगे कुछ कुछ भी। नेक्स्ट। नेक्स्ट।
Thank you. दो तीन और इमेजेस हैं, इसमें कोविंद जी खड़े हुए हैं, योगी जी डायस पर बैठे हुए हैं। वो इमेज भी आप एक्सेस कर सकते हैं। और एक इमेज और है, जैसा मैंने कहा कि शादी के अवसर पर। तो इस तरह से दलितों का, आदिवासियों का अपमान कर रहे हैं। देश का दलित आदिवासी यह अपमान नहीं बर्दाश्त करेगा मोदी जी। बहुत बहुत हो गया, बहुत हो गया आपका आपका जो भा, भाषण और जादूगिरी, और अब ये, अब सब लोग समझने लगे हैं। और इसी के डर की वजह से सब ईडी वगैरह का दुरुपयोग कर रहे हैं, क्योंकि दलित आदिवासी और पिछड़ा इनसे कट गया है, काफ़ी अंदर से भरा पड़ा हुआ है। धन्यवाद।
सर एक सवाल है, अभी आपने कहा कि दलित पिछड़ा इससे कट गया है, लेकिन अभी परसों चंद्रशेखर जी को वाई प्लस सिक्योरिटी दे दी। वो बहुत ही दलितों की बात कर रहे थे, लेकिन अचानक उनका हृदय परिवर्तन हो गया। इस पर आप क्या कहेंगे सर?
चलिए, आज का मेरा विषय नहीं है। और देखिए, ऐसा है कि दलितों को विभिन्न टुकड़ों को प्रमोट करते हैं ताकि डिवाइड हो जाए। तो कभी किसी को, कभी किसी को, तो जितने ज़्यादा दलितों में डिवीज़न हो जाएगा, आदिवासियों पिछड़ों में डिवीज़न हो जाएगा, उतना ज़्यादा इनको लाभ मिलेगा।
उदित जी माइक माइक भिजवाएँ तो क्वेश्चन करें।
नहीं, आवाज़ आ रही।
क्वेश्चन ये है कि जिस जिस तरह से आप ही नहीं और भी लोग डायस पे आके ऑन रिकॉर्ड ये कह रहे हैं कि बीजेपी गवर्नमेंट जो है, बीजेपी जो है वो 400 प्लस का नारा दे रही है और लगभग उतनी सीटें जीतने की उनकी वो है तैयारी है। तो इतनी पेसिमिस्टिक अंदाज में जो आप लोग कह रहे हैं, तो क्या इंटरनल असेसमेंट है आप लोगों का कि कांग्रेस जो है सरकार में नहीं आ पा रही, नहीं आ रही है और बीजेपी मेजोरिटी ऑफ सीटें जीत पाएगी?
देखिए, ऐसा है, यह माहौल बना रहे हैं बेईमानी कर कर के वहाँ तक पहुँचने के लिए। अभी से माहौल बना देंगे, हमें 400 सीट मिल रही, पौने 400 सीट मिल रही है, तो जब बेईमानी से जीतेंगे, इलेक्शन कमीशन की ऑफ इंडिया की बेईमानी, ईवीएम की बेईमानी और तरह से तमाम बेईमानी के माध्यम से जीतेंगे तो लोग शक न करें। इसके इसीलिए हमें पहले बोलना पड़ रहा है। देखिए, ऐसा है, वो जानबूझ के करते हैं, जानबूझ के नहीं, वो एक्चुअली वो जनरल कैटेगरी में पैदा हुए थे और जब ये चीफ मिनिस्टर बने तो अपने आप को शामिल करा दो ओबीसी। ओरिजिनल ओबीसी है ही नहीं है वो, इसलिए वो भावना आएगी नहीं। ये नकली ओबीसी है।
तो मोदी जी नकली ओबीसी हैं, असली ओबीसी होते तो शायद इस तरह का व्यवहार न करते, अपमान न करते।
सर सर कल की रैली में राहुल गांधी की ओर से ये कहा गया कि आईपीएल से पहले जैसे मैच फिक्सिंग होता है उसी तरह प्रधानमंत्री ने मैच फिक्सिंग कर लिया है इलेक्शन को लेकर। बीजेपी ने चुनाव आयोग में कंप्लेन की है राहुल गांधी की इस टिप्पणी को लेकर, आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, राहुल गांधी जी समय पर कह दिए, 2014 में 2019 में नहीं कह पाए थे। इस बार समय पर इसका एक्सपोजर करना जरूरी है कि 400 पार का नारा इसलिए दे रहे हैं कि बेईमानी से जीते और जनता उसके खिलाफ रिवोल्ट न करे। जनता को माइंड सेट पैदा कर रहे हैं कि हम इतना जीत रहे हैं।